आज 16 अप्रैल को है महाअष्टमी और कल 17 अप्रैल को है रामनवमी। तो दो दिन हैं हमारे पास नवरात्रों के बचे हुए। कुल मिला के दिन क्या रात्रियाँ भी बची हुई हैं हमारे पास। यानी कि navratri की तो रात्रियाँ ही काम करती हैं। जब जहाँ रात्रि आ जाती है, जैसे शिवरात्रि है, navratri है, वहाँ रात्रियाँ दिन से ज़्यादा ऊर्जावान और तेजोमय होती हैं। तो अष्टमी की रात्रि और navratri यानी कि नौवें दिन की रात्रि, आप जिन बच्चों का विवाह योग नहीं बन रहा है, जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है या अब तक विवाह योग बन ही नहीं पाया है, लाख प्रयास करने के बावजूद भी रिश्ता नहीं बैठ पाया है, रिश्ते वाले आकर अगर वापस जा रहे हैं, आपको समझ में नहीं आता कि हो क्या रहा है, तो ऐसे में आप आज रात को या कल रात को ये उपाय ज़रूर करें जो प्रयोग मैं आपको बता रही हूँ। अच्छा, इसके साथ ये भी बता देती हूँ कि मान लीजिए आप इन दो दिन में भी कोई काम नहीं कर पाते हैं, तो फिर सोमवार की अष्टमी जब भी आए आपको, जब भी सोमवार की अष्टमी आए तो इसी उपाय को आप उस दिन कर लेना, वो भी अष्टमी उतनी ही चमत्कारी होती है। अष्टमी हमेशा माँ दुर्गा के निमित्त होती है। तो आपको उपाय बता देती हूँ, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारी हिम्मत और हौसला है। आपका शेयर दूसरे के जीवन में खुशियाँ लेके आता है तो आपके जीवन में भी ऑटोमेटिकली खुशियाँ आती हैं। तो बात करते हैं कि जिन बच्चों का विवाह योग नहीं बन रहा है उनके लिए आप क्या करेंगे। देखिए, इस उपाय को माता-पिता भी कर सकते हैं और बच्चे खुद भी अपने लिए कर सकते हैं। बहुत ही अचूक उपाय है। आज की रात्रि को गंवाइएगा नहीं, अन्यथा कल की रात्रि ज़रूर करें, कोशिश करें कि ज़रूर कर लें। और जैसा कि मैंने कहा कि अगर ना कर पाएँ तो आगे किसी भी अष्टमी की रात्रि को कर लें। एक लोटा जल ले लीजिएगा सबसे पहले। लोटा कोई भी हो सकता है, पीतल का हो सकता है, तांबे का हो सकता है। आपका लोटा एक चाहिए आपको जल का भरा हुआ, शुद्ध जल का। उसके बाद से नारियल अगर आपको ध्यान हो तो जिसे हम खोपरा कहते हैं, आधा कटा हुआ नारियल होना चाहिए आपके पास। जिस तरह से आप अभी देख पा रहे हैं स्क्रीन पर कि आधा कटा हुआ नारियल इस तरह से बाज़ार में मिलता है। ये आधा कटा हुआ नारियल आपको चाहिए और इसमें आपको जो डालना है वो है धनिया। धनिया कितना डालना है आपको? साबुत सुंदर धनिया उतना होना चाहिए जितना आपके बच्चे की उम्र है, उतने दाने आपको चाहिए। कितने? बच्चे की उम्र 25 हो गई है तो 25 दाने। जो बच्चा परेशान है विवाह को लेकर, उसी बच्चे की उम्र के दाने आपको चाहिए। साबुत सुंदर दाने छांट लीजिएगा, टूटे फूटे दाने ना हो। अगर बच्चा 30 का हो गया, 35 का, 40 का, कितने का भी हो गया हो, आप इस उपाय को करके देखना, आपको चमत्कार तुरंत दिखेगा, तुरंत रिजल्ट मिलेगा इसका, है ना। बेटा हो या बेटी हो, जिसके विवाह में देरी हो रही है वो खुद भी कर सकता है ये। जितनी उसकी खुद की उम्र है वो उतनी अपनी ही उम्र के दाने ले लें, सब बच्चों को पता होता है। हाँ, इतना ज़रूर कह देती हूँ कि जो साल चल रहा हो उसको ऐड साथ में ज़रूर करिएगा। माने तीस के हो गए हैं, इकतीसवां चल रहा है तो इकतीस दाने लीजिएगा, उतने दाने ले लीजिएगा। और ये जो खोपरा है यानी कि नारियल का जो आधा कटा हुआ भाग है, इसमें वो डाल लीजिएगा नारियल में। और डालने के बाद अब अगर बच्चे खुद कर रहे हैं तो इस नारियल में जो आपकी उम्र के दाने डाले हुए हैं या माता पिता कर रहे हैं तो भी इसमें जो बच्चों की उम्र के दाने डाले हुए हैं इसको बच्चों के सिर के ऊपर से सात बार घुमा दीजिएगा। सात बार आपको घुमा देना है इसको। और अगर बच्चे पास में ना हो तो आप उसके चित्र के ऊपर से सात बार घुमा दीजिए, अन्यथा बेटा बेटी के सिर के ऊपर से घुमा दीजिए, बच्चे खुद भी घुमा लें। घुमाने के बाद इसको देखिए, आपको जहाँ आप सोते हैं यानी कि बेटा या बेटी जहाँ जिस कमरे में सोते हैं उनके सिरहाने की तरफ रख दीजिएगा लोटा जल के ऊपर ये खोपरा। और अगर बच्चे ना हो पास में तो फिर माँ कर रही हो तो माँ अपने सिराने रख ले बच्चों के विवाह की मनोकामना करते हुए, शीघ्र विवाह की कामना करते हुए इसको रखें। और सुबह अगले दिन उठते ही, अष्टमी को करते हैं तो रामनवमी के दिन, रामनवमी को करते हैं दस दसवीं के दिन, सुबह उठते ही नहा धो के इस जल को और एक दीपक को लेके और ये खोपरा लेके आप नीम के पेड़ के नीचे जाइएगा। कहते हैं पूरे नौ के नौ दिन माँ दुर्गा नीम के पेड़ में वास करती है। नीम के पेड़ में माँ की नौ शक्तियों का वास होता है, इसलिए नीम के पेड़ में जाएं और नीम के पेड़ में एक दीपक प्रज्वलित करते हुए बच्चों के विवाह की कामना करते हुए ये लोटा जल जो है बच्चों के सिरहाने रखा हुआ था, इसको तो आप नीम के पेड़ में अर्पित कर दीजिए। और जो खोपरा है और जिसमें दाने रखे हुए हैं इसको थोड़ी सी मिट्टी हटा के नीम के पेड़ के नीचे और इसको दबा दीजिए। और अब आपको 21 बार एक मंत्र का जाप करना है। माता पिता हों तो बच्चे के लिए प्रार्थना करें और मंत्र का जाप करें, और बच्चे खुद हों तो अपने खुद के लिए माँ नव दुर्गा के आगे प्रार्थना करें। मंत्र इस प्रकार रहेगा, ओम वर प्रदाय नमः, ओम वर प्रदाय नमः, ओम वर प्रदाय नमः। ये 21 बार बोलना है आपको वहाँ पर, और अपनी मनोकामना बोलनी है। मनोकामना बहुत श्रद्धा और भावना के साथ बोलिएगा। माँ नव दुर्गा के सामने नौ की नौ देवियाँ आपके सामने विराजमान हैं इन दिनों में, अष्टमी में और नवमी में। आप देखेंगे तुरंत चमत्कार होगा, बच्चों का शीघ्र विवाह योग बनेगा ही नहीं, तुरंत रिश्ता आएगा और तुरंत विवाह पक्का होगा। जरूर करें, मौका न गंवाएं। कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। Thanks for watching.